Hello friends, स्वागत है आपको हमारे channel only civil engineer में। तो आज का हमारा जो वीडियो है बहुत ही खास होने वाला है। आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे, ये मोस्ट प्रॉब्लम होता है सभी लोगों में कि हम फुट को गज में कैसे कन्वर्ट करते हैं या गज को फुट में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अगर किसी ने प्लॉट लिया हो 210 गज का, अगर उसका फ्रंट 35 फीट है तो ये कितना फीट होगा। अब ये गज में 210 गज तो बता दिया प्लॉट वाले ने कि मेरा 210 गज का प्लॉट है और फ्रंट है 35 फीट, तो ये कितना फीट होगा, ये कैसे पता करेंगे। और हम सीखेंगे कि गज को फुट स्क्वायर में कैसे नापते हैं या एक गज में कितना होता है, ये हम लोग सीखेंगे। How to measure plot area, plot area को हम मेजर करना सीखेंगे कैसे करते हैं। ये वीडियो का पार्ट वन है। वीडियो का पार्ट टू में हम सीखेंगे कि एकड़ को और हेक्टर को कैसे नापते हैं। फिलहाल इसमें सीख लेते हैं कि Yard यानी गज को फुट स्क्वायर में कैसे नापते हैं, फुट में और मीटर में कैसे नापते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सीख लेते हैं। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि गज किसे बोलते हैं, Yard किसे बोलते हैं। तो गज और Yard दोनों सेम चीज़ है। गज को ही हम Yard बोलते हैं या Yard को ही हम गज बोलते हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब देखते हैं और समझ लेते हैं। पहले हम एग्जाम्पल से भी समझेंगे, तो वीडियो को पूरा देखना तभी समझ में आएगा। वीडियो बीच में स्किप कर दोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो चलिए पहला एग्जाम्पल देखते हैं। एक गज या एक Yard में जो होता है तीन फीट होता है। तीन फीट का मतलब है ये रनिंग फीट होता है, मतलब इसमें सिर्फ लंबाई नापते चले जाएंगे, ठीक है। तो उसे हम तीन फीट होता है। अब बात करें अगर plot Area की, तो plot Area कभी भी लंबाई और चौड़ाई में, ऐसे लंबाई और चौड़ाई में दिया रहता है। तो लंबाई और चौड़ाई में रहेगा यानी कि Area के फॉर्म में रहेगा, स्क्वायर के फॉर्म में रहेगा, ठीक है। तो बात करते हैं एक गज स्क्वायर या Yard स्क्वायर जो होता है नाइन स्क्वायर फीट के बराबर होता है, ठीक है। हम इस क्वेश्चन को देखेंगे। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए बनाया हूँ ताकि गज और स्क्वायर को बढ़िया से समझ में आ जाए। इससे पहले कुछ और हम सीख लेते हैं, उसके बाद इस क्वेश्चन को हम लास्ट में करते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि इसका फ्रंट अगर 35 फीट है और गज का प्लॉट का जो टोटल Area है 210 गज स्क्वायर है, तो ये साइड वाला कितना फीट मिलेगा हमें, ठीक है। ये क्वेश्चन को हम लास्ट में करेंगे। सबसे पहले इस क्वेश्चन के लिए हमको कुछ समझना पड़ेगा, पहले उसे समझ लेते हैं, फिर इस क्वेश्चन को हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ये how to measure plot area को कैसे मेजर करते हैं। इसका पार्ट वन है, जैसे मैं बता दिया था। पार्ट टू हम अगला वीडियो में बताएंगे हेक्टेयर को और एकड़ को कैसे नापते हैं।
तो गज को Yard बोलते हैं, मैं पहले भी बता चुका हूँ, इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। और स्क्वायर गज जो होता है square yard होता है, बात बराबर ही है। तो हम कुछ एग्जाम्पल समझते हैं, समझ मान लेते हैं ये हमारा एक प्लॉट है, ये 45 फीट बाई 40 फीट का है, ठीक है। अब ये प्लॉट है, ये 45 फीट बाई 40 फीट तो हमने बता दिया लंबाई और चौड़ाई, लेकिन ये कितना गज होगा या कितना फीट स्क्वायर होगा ये कैसे निकालते हैं, तो चलिए हम इसे सीख लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट में देखते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल फर्स्ट में हमने लिख रखा है लंबाई 45 है जो कि यहाँ पे 45 है, और चौड़ाई 40 है जो कि यहाँ पे 40 है। ये इसके हम स्क्वायर फीट में अगर चेंज करें, यानी कि 40 गुना 45 करें तो हमारा आएगा 1800 स्क्वायर फीट। 1800 स्क्वायर फीट को हमें गज में चेंज करने के लिए हमें 9 से डिवाइड करना पड़ेगा। 9 से डिवाइड क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि हमने सीख लिया है कि एक गज या एक Yard जो होता है तीन फीट के बराबर होता है रनिंग फीट के, और एक गज स्क्वायर में नाइन स्क्वायर फीट होता है, ठीक है। तो एक जब गज स्क्वायर में नाइन स्क्वायर फीट होता है तो हम इसी के आधार पे ये अपना 1800 स्क्वायर फीट है, तो एक गज का हमें पता है कि 9 स्क्वायर फीट होता है, तो 1800 बटा अगर 9 कर दें तो 200 गज अपना निकल के आ जाता है, यानी कि ये प्लॉट के लिए कितना हो जाएगा, 200 गज। चलिए इसे हम एक, एक जो एक और एग्जांपल से समझते हैं। जैसे कि हमने एग्जांपल ये ले लिया, इसका लंबाई है 80 फीट और चौड़ाई है ये वाला 50 फीट। 80 बाई 50 फीट का ये प्लॉट है, तो ये कितना गज अपना बैठेगा। तो सबसे पहले स्क्वायर फीट में इसे हम कैलकुलेट करेंगे, तो 50 इंटू अस्सी करेंगे, 50 इंटू अस्सी करेंगे तो अपना 4000 स्क्वायर फीट आ जाएगा। 4000 स्क्वायर फीट में अगर 9 से डिवाइड कर दें तो अपना चार सौ चौवालीस पॉइंट चार चार गज होगा। क्यों होगा? क्योंकि एक गज में 9 स्क्वायर फीट होता है, हमने इसीलिए यहाँ पे 9 से डिवाइड कर दिया, तो इतना निकल के अपना आ गया। यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ स्क्वायर गज में अगर निकालना है तो जो भी फी एरिया होगा अपना फीट स्क्वायर में उसे 9 से डिवाइड कर देंगे तो हमारा गज में निकल के आ जाएगा, ठीक है। वही काम यहाँ पे सेम टू सेम हो रहा है। तीसरा एग्जाम्पल भी देखते हैं। तीसरा एग्जाम्पल में है कोई किसी प्लॉट का लंबाई, इसमें मैं इसका फिगर नहीं बनाया हूँ, किसी प्लॉट का लंबाई है 30 फीट और चौड़ाई है 25 फीट, तो ये कितना गज होगा। तो उसके लिए हमें लंबाई गुना चौड़ाई करके स्क्वायर फीट निकाल लेंगे, 750 स्क्वायर फीट आ जाएगा। 750 स्क्वायर फीट में यहाँ पर रख देंगे 750 और 9 से डिवाइड कर देंगे तो अपना 83.33 गज हो जाएगा। आगे समझ में। अब देखते हैं वो जो मैं क्वेश्चन किया हूँ उस क्वेश्चन को समझा देता हूँ कि उसका अगर एक साइड दिया हो तो दूसरे साइड कैसे निकालते हैं। अक्सर क्या होता है कि हम जब कोई प्लॉट लेने जाते हैं तो प्लॉट का जो ऑनर होता है वो बता देता है कि हमारा 200 गज का 400 गज का प्लॉट है और उसका फ्रंट इतना है, तो उसका हम साइड कैसे निकाल सकते हैं, तो उस क्वेश्चन को हम देख लेते हैं एक बार।
तो यही वो क्वेश्चन था। क्वेश्चन एक बार मैं पढ़ देता हूँ। If the front elevation of plot is पैंतीस फीट, अगर फ्रंट का एलिवेशन पैंतीस फीट हो, then what will be the length of its size, तो इसका साइड का जो लेंथ है ये कितना होगा, ठीक है। और इसमें दिया रहेगा, गिवन रहेगा कि कितना गज है, तो ये 210 गज का प्लॉट है, तो 210 गज का प्लॉट है तो हम लोग जानते हैं कि एक स्क्वायर Yard में 9 स्क्वायर फीट होता है, जैसे कि हमने पहले यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। उसके बाद 210 गज जो है इसे हम पहले फीट स्क्वायर में चेंज करेंगे, तो फीट स्क्वायर में चेंज करने के लिए 9 से गुना कर देंगे, क्योंकि हम गज में जब चेंज कर रहे थे फीट से तो 9 से भाग कर रहे थे, हम अब गज से फीट में आ रहे हैं तो 9 से गुना कर देंगे तो 1890 स्क्वायर फीट अपना हो जाएगा। 1890 स्क्वायर फीट होने के बाद ये अपना एरिया आ जाएगा। तो हम लोग पढ़ रखे हैं पहले ही कि एरिया जब दिया रहे उसका लंबाई में या चौड़ाई दोनों में से कोई एक फाइंड करना हो तो एरिया में डिवाइड कर देंगे लंबाई या चौड़ाई से, तो अपना एक साइड निकल के आ जाता है। तो एरिया डिवाइड अपॉन जो साइड दिया है उसे डिवाइड कर देंगे, यानी कि एक साइड ये दे दिया है पैंतीस फीट, इसमें पैंतीस से डिवाइड करेंगे तो चौवन फीट अपना ये निकल के आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और कंफ्यूजिंग दूर हो गया होगा कि फीट से हम गज में कैसे कन्वर्ट करते हैं या किसी भी प्लॉट का एरिया मेजर करना आप समझ गए होंगे कैसे किया जाता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो और आपको समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।